नाली खुदाई को लेकर उपजे विबाद ने खूनी संघर्स का रूप ले लिया और फावडा गैती से किये गए हमले में पिता और उसके दो पुत्र गंभी रूप से घाया लो गए चोरहटा थाना के रहट गाउं में रविबार की सुबह आठ बजे नाली की खुदाई को लेकर हुए विबाद कुसल प्रशाद चतुरवेदी 55 वर्स और उसका पुत्र विकास चतुरवेदी 30 वर्स तथा छोटा पुत्र ललन उर्फ राज ललन चतुरवेदी 25 वर्स घायल हो गया घायलों का आरोप है कि रहट जलसंस्था का अध्यक्ष देवेंद्र त्रिपाठी यमुना त्रिपाठी वा दो अन्य ने फावडा गैती से हमला करके घायल कर दिया है उन्होंने बताया कि आरोपी उनकी जमीन से नाली की खुदाई कर रहे थे मना करने पर उन्होंने प्राण घा तक हमला कर दिया क्राम रहट में किसानों का प्रकरण है ये तीम किसान है जिनको मारा गया है और क्राम रहट के जल संस्था अध्यक्ष देवेंत्री पाठी उनके वाई जमुना प्रिपाठी और ठेकेदार जो की अवयद रूप से नाली का निर्माण खेट से किमीज से कर रहे थे किसानों ने जब मना किया तो इनको जमुना त्रिपाड़ी और देवें त्रिपाड़ी जो की चल संस्ता के अद्ध्यक चाहें और ठेकेदार ने मिलके मारा है इसमें से एक यूबा लड़का है विकास चतुरवेदी वो काथी कमधीर इस्तित्वे है रजनीश नाल विकास राजललन चतुरवेदी और कुसल पसाच चतुरवेदी तीनों की स्थित्व कमधीर है बहुत महारा है सिर्में कमधीर फोटे आई हुए मुकता तीन लोग थे और वियन लोग थे लेकिन मारने वालों में मुकता ये तीन लोग थे देवें त्रिपाठी जमुना पसात्रिपाठी और ठेकेदार